Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे एल एंड टी के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी को एक काफ़ी इंटरेस्टिंग और नया प्रोजेक्ट भी मिला, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बार देख लेते हैं कंपनी क्या करती है और फाइनेंशियल हाईलाइट्स यहाँ पे कंपनी के कैसे हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी यहाँ पे अगर आप लोग देखो तो एक कॉन्ग्लोमेरेट है, मतलब कि यहाँ पे कंपनी के पास सिर्फ एक बिजनेस नहीं, कई बिजनेसेस हैं और सारे के सारे डेवलप्ड हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो मेनली यहाँ पे कंपनी एक तरह से इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन का यहाँ पे सोल्यूशंस प्रोवाइड करती है, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर, हाइड्रोकार्बन सेक्टर के अंदर और साथ ही साथ डिफेंस और आईटी सेक्टर के अंदर भी यहाँ पे कंपनी अपने सोल्यूशंस प्रोवाइड करती है। अब नए अगर प्रोजेक्ट की बात की जाए तो नया प्रोजेक्ट में अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे आपको पता ही है कि रेलवे सेक्टर काफ़ी तेज़ी से हमारा एक्सपैंड कर रहा है। उसके साथ साथ हमारा यहाँ पे अगर देखोगे तो बुलेट ट्रेन बनाने का भी प्रोजेक्ट है और इसके अंदर अगर देखा जाए तो इलेक्ट्रिफिकेशन सिस्टम का, मतलब एक नया इलेक्ट्रिक सिस्टम बनाने का कंपनी को यहाँ पे प्रोजेक्ट मिला है। जापानीज एजेंसी ने इनको ये प्रोजेक्ट दिया है इंडिया के अंदर बनाने के लिए, अहमदाबाद से मुंबई के लिए आठ पाँच सौ आठ किलोमीटर का यहाँ पे इनका टोटल प्रोजेक्ट है। एक काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट होता है 508 किलोमीटर का। अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन सिस्टम बनाना है तो उसके अंदर अगर देखा जाए तो कंपनी के अंदर मेजर रेवेन्यू ये ले आ सकता है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमें नहीं लगता है कि ये सिर्फ अकेला प्रोजेक्ट होगा, इसके बाद भी फ्यूचर में अगर यहाँ पे अगर देखा जाए तो इसको और प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं, क्योंकि सिर्फ एक रूट के लिए तो डेवलप होगी नहीं, और भी रूट्स के लिए फर्दर भी डेवलप की जाएंगी बुलेट ट्रेन्स। लेकिन अभी के लिए तो फिलहाल अगर देखा जाए तो करंटली हम लोगों के पास ये एक नया ऑर्डर आया है जो कि काफ़ी बड़ा है, तो इसके अंदर कंपनी को कहीं ना कहीं बेनिफिट हो सकता है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो स्टॉक की वैल्यूएशन वाइज अगर देखोगे तो स्टॉक की वैल्यू यहाँ पे आपको ठीक ठाक नजर आएगी, क्योंकि प्रॉफिट की ग्रोथ अराउंड देखा जाए तो 26 के आसपास यहाँ पे आपको नजर आएगी और स्टॉक की पी यहाँ पे 40 की है, तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ठीक ठाक यहाँ पे कंपनी की वैल्यूएशन है, थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन फिर भी हम कहेंगे कि एक कंपनी की वैल्यूएशन इतनी होनी चाहिए। जब यहाँ पे स्टॉक की पी कभी-कभी थोड़ी सी ज़्यादा होती है और कंपनी की आप लोग देख रहे हो कि रेवेन्यू आगे बढ़ने वाली है, मतलब और प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं, तो थोड़ा सा अगर स्टॉक की पी ज़्यादा है तो वो हम लोग के लिए बेनिफिट बेनिफिशियल होता है, क्योंकि यहाँ पे कंपनी एक मोमेंटम के अंदर होती है। वो एक तरह से कह सकते हो कि हम लोग को बचाता है कि फालतू टाइम में हम लोग यहाँ पे फंस नहीं जाएंगे स्टॉक के अंदर बाइंग करेंगे तो। कभी-कभी आपने भी नोटिस किया होगा लो स्टॉक पी खरीदने में साइडवेज मार्केट में अक्सर आप लोग फंस जाते हो, तो वो चीज़ यहाँ पे नहीं होती जब स्टॉक की पी थोड़ी सी कह सकते हो कि प्रॉफिट ग्रोथ के ट्वाइस के आसपास होती है। मतलब यहाँ पे अगर देखा जाए तो 26 से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, अराउंड कह सकते हो ट्वाइस से थोड़ा सा कम है। तो उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो वैल्यूएशन यहाँ पे कंपनी की अच्छी है। आरओसी और आरओई कंपनी की ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं है, ऑल्दो इस सेक्टर में बहुत ज़्यादा होती भी नहीं है। नीचे आएंगे यहाँ पे हम लोग क्वार्टरली रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो क्वार्टरली रिजल्ट्स आप लोग देख सकते हो कि ठीक ठाक यहाँ पे आपको नजर आएंगे। यहाँ पे सितंबर टू सितंबर देखा जाए तो हम लोग को कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट देखने के लिए मिला भी है। अब नेक्स्ट क्वार्टर देखना होगा कि कैसा होता है यहाँ पे। उसके अलावा सेल्स की बात की जाए तो ट्रेलिंग 12 मंथ में सेल्स हमारा मार्च 2023 के रिजल्ट को यहाँ पे ब्रेक किया हुआ है। इसका मतलब है कि आने वाले दो क्वार्टर के अंदर कंपनी काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट ले आ सकती है year on year quarter wise, sorry year on year result wise. यहाँ पे अगर देखा जाए फिर नेट प्रॉफिट वाइज तो वो भी यहाँ पे बढ़ते हम लोग को नजर आ रहा है।
प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो यहाँ पे इधर बीच अगर देखोगे ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के अंदर थोड़ा बहुत रिवाइवल कहीं ना कहीं मिला है, इसलिए भी कंपनी के अंदर अगर देखो तो यहाँ पे प्रॉफिट काफ़ी तेज़ी से बढ़ते आपको नजर आ रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग देखोगे तो यहाँ पे नहीं है, एफ आईज और डी आईज की होल्डिंग यहाँ पे मेजरली है। उसके बाद अगर देखा जाए तो पब्लिक की होल्डिंग है, उसके अंदर भी अगर देखेंगे तो एफ आईज डी आईज यहाँ पे अपनी होल्डिंग इधर बीच रिसेंटली बढ़ा रहा है। अब चार्ट में अगर देखा जाए तो चार्ट्स में यहाँ पे देखोगे कि कंपनी एक लगातार अप ट्रेंड के अंदर चल रही है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे देखने वाली है कि रिसेंटली यहाँ पे कंपनी का अगर चार्ट पैटर्न देखोगे तो वो यहाँ पे बहुत अच्छा नहीं रहा है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो एक राइजिंग पैरेलल चैनल बनाते नजर आ रहा है और इसका एंड आपको पता है कैसे होता है। यहाँ पे बेसिकली मतलब कोशिश कंपनी अगर इन वाले पैरेलल चैनल के नीचे अगर क्लोजिंग दे देती है तो थोड़ा बहुत यहाँ पे डाउन साइड आते आपको नजर आ सकता है। तो इस बेसिस पे हमें नहीं लगता है कि अभी करंट लेवल्स पे फिलहाल भी बाइंग करना चाहिए। टारगेट अभी हम लोग यहाँ पे डाउन साइड का अगर देखें तो 3044 के आसपास का हो सकता है। अब यहाँ पे जो स्विंग ट्रेडर्स हैं वो अगर अपनी प्रॉफिट अगर बुक करना चाहो तो कर सकते हो। एक चीज़ थोड़ा सा यहाँ पे ये ध्यान देना कि यहाँ पे कंपनी खुली थी गैप अप बीच में, अगर ये वाले लेवल्स पे देखोगे तो कंपनी यहाँ पे गैप अप खुलते नजर आई है, तो मोस्ट प्रोबेबली इन वाले लेवल्स को कंपनी टेस्ट करने नीचे आ सकती है। अब जो इन्वेस्टर्स हैं अगर उनके लिए अगर देखा जाए तो ये एक साइन ऑफ स्ट्रेंथ है, तो उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। कंपनी मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे टेस्ट करके दोबारा हम लोग को चलते नजर आ सकती है, क्योंकि कंपनी का अगर देखा जाए तो फंडामेंटल्स फिलहाल अभी यहाँ पे ठीक ही हैं। तो अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे और किसी की तरह की क्वेश्चन होगी, क्वेरीज होगी तो आप कमेंट सेक्शन में ऑब्वियसली पूछ सकते हो। तब तक के लिए अपना कैपिटल सेफ रखना और वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay bye.